हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics, BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इस में आज आपके सामने CSIR NET में जो आए हुए क्वेश्चंस है एक्सपोनेंट्स में, तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन देखिए, how many digits are in two power seventeen into three power two into five power fourteen into seven. आपको ये पता लगाना है कि इसके अंदर हमारे पास कितने डिजिट नंबर होंगे। तो आपको क्या करना, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो five power fourteen and two power fourteen को एक साथ ले लो। तो two power fourteen and five power fourteen एक साथ ले लेते हैं। अब यहां से हमने चौदह लिए पावर, तो तीन पावर हमारे पास अलग हो जाएगी, तो टू पावर थ्री में अलग लिख लेता हूं, into three power two into seven ये अलग हो जाएगा। इसको हम लिखेंगे फाइव और टू इंटू फाइव पावर फोर्टीन हो जाएगा एंड ये आएगा हमारे पास एट, ये आएगा हमारे पास नाइन और ये आएगा हमारे पास सेवन, राइट। तो ये आएगा टेन, तो ये आएगा टेन टू the power fourteen यहाँ लिख लेते हैं हम लोग, और यहाँ पे हम करेंगे तो सात नौ सिक्सटी थ्री, तो एट इंटू सिक्सटी थ्री आ जाएगा और इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे इंटू this. जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ तिया चौबीस का चार एंड दो एंड आठ छह अड़तालीस सौ पचास, सो five zero four into ten to the power fourteen, तो चौदह मतलब फोर्टीन डिजिट तो यहाँ हो रहा है एंड फिफ्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, तो यहाँ पे हमारे पास सेवनटीन डिजिट जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। सो सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, we define a function f n is equal to sum of digits of n express as decimal number. अगर हमारे पास एफ वन थ्री सेवन की वैल्यू इसके बराबर है, आपसे ये पूछा जा रहा है कि f two power seven into three power five into five power six की वैल्यू किसके बराबर होगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको एक्सप्रेस करेंगे, फिर जो भी वैल्यू आएगी, जैसे हमारे पास वन थ्री सेवन आया था तो one plus three plus seven आ जाएगा। वैसे इसको एक्सप्रेस करने के बाद जो भी वैल्यू आएगी उसके डिजिट का हम सम कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा, राइट। तो वही हम काम करेंगे जो मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। सुनिए यहाँ पे टू पावर फाइव, क्योंकि हमारे पास फाइव की हाईएस्ट पावर सिक्स है, तो बेटर है कि इसको टू पावर सिक्स कर दीजिए एंड फाइव पावर सिक्स को एक साथ लिख लेते हैं। अब एक पावर टू की हमारे पास बच गई, उसको उधर ले लीजिए एंड थ्री पावर फाइव यहाँ आ जाएगा, राइट। अब इसको आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हम जानते ही आएगा two into five power ten, sorry six and into two and three power five की बात, बात करें तो सुनिए आएगा हमारे पास एटी वन इंटू थ्री, तो थ्री एंड ट्वेंटी फोर, राइट। ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। Then इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास I think six and eight and four और ये आएगा टेन, तो सुनिए आएगा टेन टू the power six. तो मैं इसको एक काम करता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, राइट। तो ये हमारे पास आएगा फोर एट सिक्स, एक दो तीन चार पाँच छः। अब इनके डिजिट का सम कर दीजिए, मतलब four plus eight plus six plus zero plus zero plus zero plus zero plus zero plus zero, तो इसको ऐड करेंगे तो छः और चार दस और आठ अट्ठारह, so student eighteen is the correct answer. इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। इसमें बोल रहा है कि n is the positive integer, then n into n plus one into n plus two into n plus three into n plus four into n plus five into n plus six is divisible by, किस किस नंबर से डिविजिबल होगा।
तो एक काम करते हैं, हम क्या करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं n into n plus one, n plus two, n plus three, n plus four, n plus five, right. ये हमने लिख लिया यहाँ पे एंड एन प्लस सिक्स। अब आप क्या करिए, इसमें एन की वैल्यू वन रख दीजिए एक बार, क्योंकि हमें बोला जा रहा है पॉजिटिव इंटीजर, तो एन की वैल्यू वन रखता हूँ। वन रखेंगे तो one into one into two into three into four into five into six into seven, right. तो आप देख रहे हो यार ये किस किस से डिविजिबल है, तो सुन थ्री और सेवन दोनों से डिविजिबल है, तो सुन दोनों ही हमारे पास आंसर आएंगे। तो सुन बी ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, बहुत इजी इजी क्वेश्चन आते हैं, बस थोड़ा समझने की जरूरत है। इसमें बोल रहा है कि how many non negative integer less than ten thousand are there such that the sum of the digit of the number is divisible by three. तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसके जो डिजिट का सम है वो थ्री से डिविजिबल हो, तो अंडरस्टूड है कि वो डिजिट जो होगा वो क्या होगा, थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। हमारे पास डिविजिबिलिटी टेस्ट होता है, उसके अंदर रूल होता है कि कोई भी नंबर है अगर उसका सम थ्री से डिविजिबल है तो वो नंबर जो होता है वो थ्री से डिविजिबल होता है। तो हम जानते हैं कि वन से लेके टेन थाउजेंड तक हमारे पास थ्री से डिविजिबल नंबर कितने होते हैं, तो वन से लेके टेन थाउजेंड तक हमारे पास थ्री से डिविजिबल नंबर जो होते हैं वो हम देखते हैं, हम जानते हैं ये आता है थ्री सिक्स ऐसे चलता जाता है, कहाँ तक जाएगा ये नाइन नाइन नाइन। तो यार ये टोटल नंबर कितने आते हैं, तो हम टेन थाउजेंड के अंदर थ्री से डिवाइड कर दीजिए तो यार वो नंबर आएंगे हमारे पास थ्री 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 आएंगे। पर सुन आपसे एक चीज बोली जा रही है कि वो बोला जा रहा है नॉन नेगेटिव इंटीजर, तो सुन जीरो भी होता है वो नॉन नेगेटिव इंटीजर होता है, जीरो भी जो होता है वो थ्री से डिविजिबल होता है। तो सुन यहाँ पे एक नंबर और ऐड हो जाएगा that is zero, तो ये प्लस वन हो जाएगा। तो सुन इसका जो आंसर आएगा वो ट्रिपल थ्री फोर आएगा। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है which of the following is odd one out based on the divisibility test. तो सुनिए आप बताना चाह रहा हूं कि ये सभी नंबर में से आप इनमें देखेंगे एक, uh, यहाँ पे पैटर्न नजर आ रहा है कि यार ये नंबर ग्यारह से डिविजिबल है, ये नंबर भी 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 ग्यारह से डिविजिबल है, पर सुन ये वाला जो नंबर ये ग्यारह से डिविजिबल नहीं है। आप देखोगे सुन, आप देखो इसको इलेवन से डिवाइड करोगे तो यार ये आएगा हमारे पास वन एंड फोर फोर्टीन आ रहा है। इसमें ये इलेवन से डिवाइड करेंगे तो I think two and six twenty six आ रहा है। ये आप इलेवन से डिवाइड करेंगे तो I think three and three thirty three आ रहा है। इसमें ये इलेवन से डिवाइड करेंगे तो आप ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो I think ये आ जाएगा हमारे पास forty four and three thirty four आ रहा है, तो ये ग्यारह से डिविजिबल नहीं है। सो ऑड वन आउट जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, ए हो जाएगा। इसी टाइप से ये भी ग्यारह से डिविजिबल है एंड ये भी ग्यारह से डिविजिबल है, राइट। तो जब भी ऐसा कोई नंबर दे रहेगा तो हंड्रेड परसेंट किसी प्राइम से डिवाइड हो रहा होगा, राइट। तो आपको ये देखने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं सुन नेक्स्ट, uh, अब बात करेंगे सुन d is equal to A B C plus B C A plus C A B where A B C are the decimal digits then d is divisible by. आपसे पूछा रहा है कि जो d number होगा वो किससे डिविजिबल होगा। सुनिए हमारे पास थ्री डिजिट नंबर है, तो यार थ्री डिजिट नंबर को हम कैसे लिखते हैं, जैसे ए बी सी को आपको लिखना है तो सुन ए बी सी एक्चुअली ये नंबर कैसा होगा, हंड्रेड ए प्लस यहाँ पे आएगा ये टेन बी plus C. अगर आप इन तीनों को ऐड करेंगे तो ऑब्वियसली ए बी सी आएगा हमारे पास, राइट। इसी टाइप से अगर आपको बी सी ए करना है तो यार बी सी ए को हम लिखते कैसे, जैसे यार मेरी बात सुनो, अगर आपसे बोला जाए कि 756 तो इसका मतलब क्या होता है 700 प्लस 50 प्लस 6, यही तो होता है, है ना। तो यही तो हम यहाँ कर रहे हैं, क्लियर है। इसी टाइप से अगर बी सी ए लिखेंगे तो यार बी सी ए हमारे पास क्या होता है सुन, ये आता है hundred B plus ten C plus A आएगा। इसी टाइप से हम बात करेंगे सी ए बी के बारे में तो यार आएगा hundred C plus ten A plus B. अगर इन सबको ऐड कर दे तो आप जानते हो यार ये आएगा A B C plus B C A plus C A B, है ना। और इसको ऐड करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास हंड्रेड ए, ए इधर कितना रहा ए और ये ए, तो आप देख रहे हो सौ और एक, एक सौ एक और एक सौ ग्यारह ए आ रहा है, राइट, है ना। इसी टाइप से जब इसको करेंगे तो बी है टेन टेन और ये आ रहा है, तो सुनिए भी हमारे पास ट्रिपल ए बी आ रहा है। इसी टाइप से जब इसको ऐड करेंगे तो सुन ये आएगा हमारे पास ट्रिपल वन सी आएगा, राइट। तो अब यहाँ पे क्या करें, सुन ट्रिपल वन को कॉमन निकाल दीजिए तो ये आएगा A plus B plus C हो जाएगा। और हम जानते हैं कि यार ये हमारे पास क्या होता है थर्टी सेवन इंटू थ्री होता है। अगर आप थर्टी सेवन इंटू थ्री करेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आएगा एक सौ ग्यारह आ जाएगा। इसका मतलब ये जो नंबर होगा या तो थर्टी सेवन से डिविजिबल है या फिर ए से थ्री से डिविजिबल है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे thirty seven and twenty nine not twenty nine इससे डिविजिबल तो नहीं है ये, thirty seven but not twenty nine, yes it is correct. So B option हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और अगला क्वेश्चन भी बहुत ईजी है। क्वेश्चन ये बोल रहा है यहाँ पे कि how many pairs of positive integer have GCD is twenty and LCM is six hundred. मतलब आपको जीसीडी और एलसीएम दे रखा है तो आपको ऐसे पेयर्स निकालने हैं यहाँ पे, है ना, कि जिसका जीसीडी ट्वेंटी आ जाए और एलसीएम सिक्स हंड्रेड आ जाए। तो हम ये जानते हैं कि अगर किसी भी नंबर का जीसीडी अगर हमारे पास ट्वेंटी आ रहा है तो हंड्रेड परसेंट वो जो दोनों नंबर होंगे वो ट्वेंटी के मल्टीपल होंगे, राइट, है ना। तो मान लीजिए let the number is, let number is, number is twenty x and twenty y. आप देख रहे हो इन दोनों का जीसीडी ट्वेंटी आएगा, राइट, है ना। तो हमारे पास हम एक प्रॉपर्टी और जानते हैं कि कोई भी दो नंबर दे रखे हैं उन दोनों नंबर का जीसीडी और एलसीएम को मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आएगा, वो नंबर आ जाता है, राइट, है ना, या प्रोडक्ट ऑफ नंबर, हम ऐसा कह सकते हैं, is product of number, right. ये हमारे पास क्या होता है, product of, product of numbers, right. तो हम जानते हैं सुनिए यहाँ पे हमारे पास ये दे रखा है यार, इसका जीसीडी हमें दे रखा है ट्वेंटी, इसका एलसीएम हमें दे रखा है सिक्स हंड्रेड और हमारे पास जो नंबर है वो क्या है twenty x and twenty y. इसमें ये दोनों नंबर जो होते हैं एक्स और वाई दोनों को प्राइम होने चाहिए, ध्यान देने की जरूरत है ना, तभी इसका जीसीडी ट्वेंटी आएगा। अगर ये दोनों को प्राइम नहीं हुए तो हो सकता है जीसीडी इसका ट्वेंटी से कुछ और भी आ जाए, राइट, ये ध्यान देने की जरूरत है, है ना। इस पर हम जानते हैं ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास एक्स वाई और ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो थर्टी आ जाएगा, राइट। तो हमें एक्स वाई ऐसे को प्राइम लेने हैं जिसका प्रोडक्ट हमारे पास क्या आ रहा है, थर्टी आ रहा है। तो एक बार इसको लेते हैं, तो सुन अगर मैं एक्स को ले लूँ वन और वाई को ले लूँ थर्टी, है ना, ये हो सकता है। अगर मैं एक्स को ले लूँ टू y को ले लूं 15, यस ये को प्राइम है। X की वैल्यू 3 एंड y की वैल्यू 10 ये हो सकता है। एंड x की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या होगा सुन 5 और y की वैल्यू क्या आएगी 6। इस, इस केस में इसका जो नंबर आएंगे x और y ये क्या होंगे, को प्राइम नंबर होंगे, राइट। अब इन दोनों वैल्यू को उठा के यहाँ और यहाँ रख दीजिए, आपके नंबर के पेयर्स आ जाएंगे। तो सुन x की वैल्यू जब यहाँ और यहाँ रखेंगे तो हमारे पास जो नंबर आएंगे वो क्या आएंगे, मैं यहाँ लिखता हूँ। तो x की वैल्यू 1 रखेंगे और y की वैल्यू 30 रखेंगे तो ये आएगा 600। तो पहला कॉम्बिनेशन तो ये आएगा, देखो इसका जीसीडी हमारे पास 20 आ रहा है, एलसीएम 600 आ रहा है। जब x की वैल्यू 2 रखेंगे तो भाई साहब ये आएगा हमारे पास 40 और y की वैल्यू 15 दूना तीस तीन सौ, यार इसका जीसीडी भी 20 और एलसीएम 600 आ रहा है। इस सबसे 3 रखेंगे तो यार ये आएगा 60 एंड यहाँ रखेंगे 10 तो ये आएगा 200, इसका भी यही आएगा। इसी टाइप से हम 5 रखेंगे यहाँ पे तो 5 रखेंगे तो ये 100 आ रहा है, है ना, और यहाँ पे 6 रखेंगे तो 12, ये आ रहा है 120। तो आप इस ये वाले केस में भी हो रहा। तो हमारे पास चार पेयर ऐसे होंगे जहां पर इसका एलसीएम हमारे पास 600 आएगा और जीसीडी हमारे पास 20 आएगा और इस तरह से इसको हम यहाँ पे करते हैं। आगे बढ़ते हैं। सुन इसमें क्वेश्चन देखिए, the the dimension, इसमें क्वेश्चन देखिए, the dimension of floor are 18 into 24. What is the smallest number of identical square tiles that will pave the entire floor without the need of break any tile? तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो आपको क्या करना, इन दोनों का जीसीडी लेना या HCF लेना है। तो सुन HCF of 18 and 24 हम इसका लेंगे तो सुन इसका जो HCF आएगा वो आएगा 6, मतलब हमारे पास जो टाइल होगी वो 6 इंटू सिक्स की होगी, तभी पूरे इस साइज के फ्लोर को कंप्लीटली वो पेव कर देगी, राइट, मतलब कंप्लीटली वहां पे टाइल्स कवर कर देगी। तो इसमें हमारे पास सिक्स इंटू सिक्स की टाइल होगी। तो अब आपसे पूछा जा रहा है कितने टाइल होगी, तो यार हमारे पास जो टोटल एरिया है वो हमारे पास एटीन इंटू ट्वेंटी फोर है, टाइल की साइज हमारे पास सिक्स इंटू सिक्स है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ टाइल्स निकल जाएगी, तो ये आएगा छः तिया अठारह, छः चौका चौबीस, तो इसमें हमारे पास टोटल बारह टाइल जरूरत पड़ेगी। बारह टाइल अगर हमारे पास सिक्स इंटू सिक्स की होगी तो ये पूरा का पूरा एटीन इंटू ट्वेंटी फोर को हम आराम से कवर कर सकते हैं। तो इसमें D is correct answer. Next question देखिए, इसमें अगला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे क्या बोल रहा है, चूज the largest number. आपसे पूछा रहा है कि इन चारों नंबर में से ऐसा कौन सा नंबर है जो सबसे बड़ा है। तो इसमें जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे ऊपर की जो पावर है वो सेम बना देना। देखो ऊपर की पावर अलग अलग आ रही है, है ना, तो हम क्या करेंगे, ऊपर की double zero double zero double zero दोनों में दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे हंड्रेड में इसको कन्वर्ट करेंगे, राइट। तो मैं काम करूँ इसको two power five into hundred कर दूं, राइट, तो यार ये आएगा थर्टी टू पावर हंड्रेड हो जाएगा। इसी टाइप से मैं इसको लेता हूँ तो ये आएगा three power four power, power hundred हो जाएगा, तो ये आएगा एटी वन पावर हंड्रेड हो जाएगा, राइट। इसी टाइप से मैं इसको करता हूं तो यार फोर पावर थ्री पावर हंड्रेड कर देंगे तो यार सोलह सिक्सटी फोर पावर हंड्रेड हो जाएगा, राइट। इसी टाइप से मैं इसको करता हूं तो यार फाइव पावर टू पावर हंड्रेड हो जाएगा, तो भाई साहब ये होगा ट्वेंटी पावर फोर हंड्रेड। बताओ कौन बड़ा दिख रहा है, सामने दिख रहा है एटी वन पावर हंड्रेड, राइट, ये सबसे बड़ा है, मतलब बी ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। अगर आपसे पूछा है कि सबसे छोटा कौन सा होगा तो सबसे छोटा हमारे पास ये आएगा twenty five power hundred, that is five power hundred. तो यार इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना और क्वेश्चन ये है कि which of the following number is the largest. यहाँ पे ये नंबर्स दे रखे हैं, आपको ये पता लगाना है कि इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा और इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। और सुनो आपको कैसी लग रही है सीरीज प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए।
लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मेरी पूरी प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने जनरल एप्टीट्यूड की पूरे के पूरे वीडियो अपलोड कर रखे हैं और ये मेरी नई प्लेलिस्ट है जिसमें भी जनरल एप्टीट्यूड की मैं नए वीडियोस अपलोड कर रहा हूं। आप ये मेरे नए चैनल को यहाँ पे जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।